नमस्कार नमस्कार साथियों। अपना जो है कि राजस्थान का जीके चल रहा था, उसमें अपन ने राजस्थान की कला और संस्कृति को स्टार्ट किया था। उसमें अपना टॉपिक राजस्थान के प्रमुख संत और संप्रदाय, उसका अपना तीन क्लास हो चुका है। आज का अपना उसका कौन सा क्लास है? तीसरा क्लास है। आज की क्लास में हम जो कि राजस्थान के जो निर्गुण भक्ति परंपरा से संबंधित जो भी संत है उनको क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दादू दयाल जी की। दादू दयाल जी कौन थे, उनके बारे में हमारे पास क्या-क्या जानकारी है, उन सभी जानकारी को क्या करेंगे आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों को इसके बारे में बताएं ताकि सब इस क्लास का क्या उठा सके, फ़ायदा उठा सके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दादू दयाल जी की। तो दादू दयाल जी के बारे में बात करें तो अपने पास में जो संत दादू दयाल जी है, वो संत दादू दयाल जी साबरमती नदी में, नदी कौन सी, साबरमती नदी में अहमदाबाद, अहमदाबाद कहाँ पे है, गुजरात में, लोधी राम जी ब्राह्मण को तैरते हुए मिले। संत दादू दयाल जी जो है साबरमती नदी में अहमदाबाद गुजरात में लोधी राम जी ब्राह्मण को तैरते हुए मिले। इनके माता पिता के बारे में हमारे पास में कोई जानकारी नहीं है। ये लोधी राम जी ब्राह्मण को साबरमती नदी में अहमदाबाद गुजरात में क्या हुए, तैरते हुए मिले। अगर दादू दयाल जी जो है कि बुड्ढन जी के शिष्य थे, दादू दयाल जी किसके शिष्य थे, बुड्ढन जी के शिष्य थे तथा बुड्ढन जी कबीरदास जी के शिष्य थे। दादू दयाल जी किसके शिष्य थे, बुड्ढन जी के शिष्य थे। और जो बुड्ढन जी थे वो किसके शिष्य थे, कबीरदास जी के शिष्य थे। अपने पास में आगे दादू दयाल जी राजस्थान में सर्वप्रथम आमेर राज्य में भगवान दास या भगवान दास के काल में सांभर स्थान पर आए। सबसे पहले जो दादू दयाल जी है वो राजस्थान में किसके काल में, आमेर में आए, भगवान दास या भगवान दास के काल में कहाँ आए, सांभर स्थान पर आए। पहले जो है कि सांभर जो कि कहाँ था, आमेर में था। तो आमेर राज्य में भगवान दास या भगवान दास के काल में कहाँ आए, सबसे पहले सांभर में आए। और भगवान दास ने संत दादू दयाल जी की मुलाकात सन अठारह में फतेहपुर सीकरी में अकबर से करवाई। तो जो संत भगवान, जो भगवान दास थे, भगवान दास ने संत दादू दयाल जी की जो मुलाकात है वो अठारह में फतेहपुर सीकरी में किससे करवाई, अकबर से करवाई। तो क्वेश्चन इसमें यह बनता है कि किस संत ने फतेहपुर सीकरी में अकबर से मुलाकात की, तो किस संत ने अकबर से फतेहपुर सीकरी में मुलाकात की, दादू दयाल जी ने। इसके बाद में अकबर ने 40 दिनों तक फतेहपुर सीकरी में दादू दयाल जी के साथ बैठकर सत्संग किया।
इनकी मुलाकात करवा दी फतेहपुर सीकरी में किसके साथ? अकबर के साथ। अकबर ने जो है कि 40 दिनों तक फतेहपुर सीकरी में दादू दयाल जी के साथ बैठकर क्या किए? सत्संग किया। आगे बात करें तो संत दादू दयाल जी ने मिर्जा राजा मान सिंह, मिर्जा राजा मान सिंह फर्स्ट के काल में जयपुर के नरेना नामक स्थान पर दादू पंथ या ब्राह संप्रदाय की क्या की? स्थापना की। संत दादू दयाल जी ने नरेना, नरेना कहाँ पे है? जयपुर में। नरेना जयपुर में मिर्जा राजा मान सिंह के काल में दादू पंथ या ब्राह संप्रदाय की क्या की? स्थापना की। तो जो है कि दादू दयाल जी का जो मंदिर है, दादू द्वारा मंदिर जो कहाँ पर है? नरेना जयपुर के अंदर है। वहाँ पर जो है कि दादू पर, दादू पंथ की क्या है? प्रधान पीठ। दादू पंथ की प्रधान पीठ कहाँ पर है? नरेना जयपुर के अंदर है। इसके अलावा इसके जो पीछे जो स्थान है ये क्या है? अलग दरीबा। अलग दरीबा क्या है? सत्संग स्थल। जो दादू दयाल जी का सत्संग स्थल है उसको क्या कहते हैं? उसको अलग दरीबा कहते हैं। इसके अलावा भैराणा की गुफा या दादू जी की गुफा, ये इधर क्या है इनकी? दादू जी की क्या है? गुफा है। यहाँ दादू दयाल जी ने क्या किया? तपस्या की। जो बहराना की गुफा या दादू जी की गुफा है वहाँ पर जो है कि दादू दयाल जी ने क्या किया? तपस्या की। इसके अलावा दादू खोड़, ये अपने पास में क्या है? दादू खोड़ है। दादू खोड़, दादू खोड़ क्या है? दादू दयाल जी की समाधि। इसी मंदिर के पीछे क्या है? दादू खोड़ है और वहाँ पर क्या है? दादू दयाल जी की समाधि है। तो दादू दयाल जी की समाधि कहाँ पर है? नरेना जयपुर के अंदर है। इसके अलावा दादू पंथ की प्रधान पीठ वो भी कहाँ पर है? नरेना जयपुर में है। सत्संग स्थल, दादू दयाल जी का जो सत्संग स्थल था उसको क्या कहा जाता है? उसको अलग दरीबा कहा जाता है। इसके अलावा जो दादू दयाल जी की जो बहराना की गुफा है, दादू दयाल जी की जो गुफा थी उस स्थान पर दादू दयाल जी ने क्या किया? तपस्या की और क्या किया? यज्ञ किया। तो ये अपने पास में दादू दयाल जी से संबंधित क्या है? इंपॉर्टेंट बातें हैं। और इस मंदिर का निर्माण मान सिंह फर्स्ट के काल में करवाया गया। जो दादू दयाल जी का जो मंदिर है नरेना जयपुर में, उस मंदिर का निर्माण मान सिंह फर्स्ट के काल में क्या किया गया? उस मंदिर का निर्माण करवाया गया। तो ये अपने पास में दादू दयाल जी से संबंधित क्या है? सभी इंपॉर्टेंट बातें हैं। तो इसमें अपने को क्या क्या याद रखना है? इसमें अपने को याद रखना है कि संत दादू दयाल जी साबरमती नदी के किनारे लोधी राम जी ब्राह्मण को अहमदाबाद गुजरात में क्या हुए? तैरते हुए मिले। दादू दयाल जी जो है कि बुड्ढन जी के शिष्य थे और बुड्ढन जी किसके शिष्य थे? कबीरदास जी के शिष्य थे। इसके अलावा राजस्थान में दादू दयाल जी राजस्थान में सर्वप्रथम आमेर राज्य में भगवान दास या भगवान दास के साथ के काल में कहाँ पर आई? सांभर में आई। और भगवान दास या भगवान दास ने इनकी मुलाकात किससे करवाई? फतेहपुर सीकरी में अकबर से करवाई। और अकबर चालीस दिनों तक, अकबर ने चालीस दिनों तक फतेहपुर सीकरी में दादू दयाल के साथ बैठकर क्या किया? सत्संग किया। इसके अलावा दादू दयाल जी ने मिर्जा राजा मान सिंह फ़र्स्ट के काल में जयपुर में, जयपुर के नरेना नामक स्थान पर दादू पंथ या बरा पंथ की क्या की? स्थापना की। किसके काल में? मिर्जा राजा मान सिंह फ़र्स्ट के काल में। क्या किया? इन्होंने जो कि दादू पंथ की या बराह संप्रदाय की क्या की? स्थापना की। इसके अलावा दादू जी का जो मंदिर है, दादू जी की जो खोड़ है, वो कहाँ पर है या उनकी समाधि कहाँ पर है? नरेना जयपुर के अंदर है। मंदिर का निर्माण किसके काल में करवाया? मान सिंह फ़र्स्ट के काल में करवाया। दादू जी की प्रधान पीठ भी कहाँ पर है? नरेना जयपुर के अंदर है। इनका जो सत्संग स्थल है, उसको क्या कहते हैं? अलग दरीबा कहते हैं। और इनकी जो खोल है, उसको क्या कहते हैं? दादू जी की खोल कहते हैं। इसमें अपने पास में बहराना या दादू जी की गुफा, यहाँ पर क्या किया? दादू दयाल जी ने तपस्या की और क्या किया? ये किया। ये अपने पास में क्या है? दादू दयाल जी से संबंधित क्या है? इंपॉर्टेंट्स इंपॉर्टेंट्स बातें हैं। तो इनको आप अपनी कॉपी में नोट करो और बार बार क्या करो, इसको रिवाइज करो। और हम अब चलते हैं अगली स्लाइड की ओर। आगे अपने पास में जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं दादू दयाल जी से संबंधित, उनको क्या करते हैं, अगली स्लाइड में डिस्कस करते हैं। आगे आगे अपने पास में दादू दयाल जी से संबंधित अन्य कुछ बातें और हैं, उनको भी हम क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। तो इसमें अपने पास में है कि दादू दयाल जी ने मिर्जा राजा मान सिंह किसके काल में, मिर्जा राजा मान सिंह के काल में वाणी ग्रंथ की क्या की, रचना की। यानी कि जो दादू दयाल जी थे उन्होंने मिर्जा राजा मान सिंह के काल में एक ग्रंथ की रचना की जिसका नाम क्या था, वाणी ग्रंथ था। यानी कि दादू दयाल जी ने वाणी ग्रंथ की क्या की, रचना की। इसके अलावा इस ग्रंथ में दादू दयाल जी के उपदेश संग्रहित है। जो वाणी नामक ग्रंथ था, इस ग्रंथ में दादू दयाल जी ने जो भी उपदेश दिए वो उपदेश क्या है, इस ग्रंथ में संग्रहित है। और तथा इस ग्रंथ की रचना ढूंढाड़ी भाषा में की गई। ढूंढाड़ी भाषा कहाँ की है? जयपुर के आसपास की जो भाषा है वो ढूंढाड़ी भाषा है। और इस ग्रंथ की रचना किसमें की गई? ढूंढाड़ी भाषा में लिखी गई। क्योंकि दादू दयाल जी का संबंध कहाँ से था? नरेना जयपुर से था। तो उन्होंने किस भाषा का उपयोग किया? ढूंढाड़ी भाषा का क्या किया, उपयोग किया। और इसी भाषा का क्या किया, प्रचार प्रसार किया। आगे हम बात करें तो दादू दयाल जी ने सदुकड़ी भाषा, सदुकड़ी भाषा मतलब मिश्रित भाषा, मिश्रित भाषा को अपनाया। दादू दयाल जी ने सदुकड़ी भाषा यानी कि मिश्रित भाषा को अपनाया तथा इन्होंने उपदेश ढूंढाड़ी भाषा में दिए। इन्होंने जो कि सदुकड़ी भाषा मतलब जैसा स्थान वैसी भाषा, उस भाषा को उन्होंने अपनाया और इन्होंने अपने जो उपदेश थे वो किस भाषा में दिए, ढूंढाड़ी भाषा में दिए। और जो इनका ग्रंथ था वाणी ग्रंथ, उस ग्रंथ में क्या थे, इनके उपदेश संग्रहित है। इसके अलावा जो दादूपंथी होते हैं उनमें जो शव या लाश को जलाया या दफनाया नहीं जाता है। दादू पंथ में शव या लाश को जलाया या दफनाया नहीं जाता है, बल्कि बल्कि पशु पक्षियों के लिए खुला छोड़ दिया जाता है। दादू पंथ में जो लोग होते हैं, उनका जो शव होता है या उनका जो लाश होती है, उसको जो है कि दफनाया या जलाया नहीं जाता है। जंगल में जानवरों के लिए क्या कर दिया जाता है, इसको लाश को खुला छोड़ दिया जाता है। इसके अलावा दादू पंथ में विवाह नहीं किया जाता। जो दादू पंथ है उसमें जो है कि विवाह नहीं किया जाता, परंतु परंतु जबकि दादू दयाल जी ने विवाह किया। दादू पंथ में जो जुड़ने वाले जो लोग थे, इसमें ऐसा माना जाता है कि जो दादू पंथ के जो लोग थे उसमें विवाह नहीं किया जाता था, लेकिन जो दादू दयाल जी थे उन्होंने स्वयं ने क्या कर रखा था, विवाह कर रखा था। इसके अलावा हम बात करें दादू दयाल जी के बारे में, तो दादू दयाल जी के दो पुत्र थे। एक पुत्र का नाम था गरीबदास जी और दूसरे पुत्र का नाम था मिस्किम दास जी। इसको कैसे याद रखना है? दा गम, गम याद रखना, गम, ग और म, ग से गरीबदास जी और म से मिस्किम दास जी। जो दादू दयाल जी के पुत्र थे वो दो पुत्र थे। गम, गम का मतलब क्या हो गया? ग से गरीबदास जी और म से क्या हो गया? मिस्किम दास जी। तो दादू दयाल जी के दो पुत्र थे, गरीबदास जी और मिस्किन दास जी। इसके अलावा दादू दयाल जी के शिष्य की बात करें तो दादू दयाल जी के कुल एक सौ बावन शिष्य हुए। दादू दयाल जी के कुल कितने शिष्य हुए? एक सौ बावन शिष्य हुए, जिन्हें, जिनमें से बावन विरक्त हुए। जिनमें से क्या हुए? बावन विरक्त हुए। इन्हें बावन स्तंभ कहा गया। दादू दयाल जी के जो शिष्य थे वो एक सौ बावन शिष्य थे, उनमें से बावन क्या हुए? विरक्त हुए। यानी कि जिन्होंने जगह जगह जाकर क्या किया, दादू पंथ का प्रचार प्रसार किया, तो बावन उसमें उसमें से क्या हुए? विरक्त हुए, जिन्हें क्या क्या कहा गया? बावन स्तंभ कहा गया। इसके अलावा बात करें दादू दयाल जी के शिष्य में जो प्रमुख शिष्य थे वो थे रज्जब दास जी, रज्जब जी, सुंदरदास जी, इसके अलावा बखना जी और माधो सिंह जी। ये क्या थे? दादू दयाल जी के प्रमुख क्या थे? शिष्य थे। तो इसमें अपने पास में कौन कौन सी बातें इंपॉर्टेंट है? इसमें अपने पास में बातें इंपॉर्टेंट है कि जो दादू दयाल जी है वो मिर्जा राजा मान सिंह के काल में उन्होंने क्या किया? वाणी ग्रंथ की रचना की। इस वाणी ग्रंथ में दादू दयाल जी के जो उपदेश है वो संग्रहित है तथा जो उपदेश है वो ढूंढाड़ी भाषा में लिखे गए हैं। इसके अलावा दादू दयाल जी ने सदुकड़ी भाषा यानी कि मिश्रित भाषा को अपनाया, लेकिन इनके जो ग्रंथ है वो किस भाषा में है? ढूंढाड़ी भाषा के अंदर है। इस दादू पंथ के अंदर शव या लाश को जलाया नहीं जाता है, जानवरों के लिए जंगल में क्या कर दिया जाता है? खुला छोड़ दिया जाता है। इसके अलावा दादू पंथ में जो जुड़े हुए जो लोग होते हैं वो विवाह नहीं करते हैं, लेकिन दादू दयाल जी स्वयं क्या थे? विवाहित थे। इसके अलावा दादू दयाल जी के दो पुत्र थे, गरीबदास जी और मिस्किन दास जी। दादू दादू दयाल जी से आपको क्या याद रखना है? आपको गम याद रखना है। दादू, इसके अलावा इनके शिष्यों की बात करें तो दादू दयाल जी के एक सौ बावन शिष्य थे। उसमें से बावन शिष्य ऐसे थे जिन्होंने जगह जगह जाकर दादू पंथ का क्या किया, प्रचार प्रसार किया, तो उन्हें बावन स्तंभ कहा गया। उन बावन स्तंभों में से जो प्रमुख थे, प्रमुख की बात करें तो रजबदास जी, सुंदरदास जी, माधो सिंह जी और बखना जी, ये कहते हैं इनके प्रमुख शिष्य थे। अब हम जो है कि इनके शिष्य रजबदास जी और सुंदरदास जी, इनको भी क्या करेंगे, डिटेल से पढ़ेंगे। पहले हम दादू पंथ की जो शाखाएं हैं, इनकी क्या है, पांच शाखाएं हैं, उन शाखाओं के बारे में क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। तो चलो आप इसको अपने कॉपी में नोट करो या इसका स्क्रीनशॉट लो। आगे आगे अपने पास में है कि जो जेतराम नामक दादूपंथी थे, कौन थे? जेतराम, जेतराम नामक दादूपंथ दादूपंथी, जेतराम नामक दादूपंथी ने कालांतर में दादूपंथ को पांच भागों में बांटा। जो जेतराम नामक दादूपंथी थे, उन्होंने जो है कि दादूपंथ को पांच भागों में बांटा। उनमें सबसे पहला था अपने पास में नागा वर्ग। नागा वर्ग में क्या था कि यह सुंदरदास जी ने चलाया। जो नागा वर्ग था यह किसने चलाया? सुंदरदास जी ने चलाया। ये कौन थे सुंदरदास जी? सुंदरदास जी दादू दयाल जी के क्या थे? शिष्य थे। तो सुंदरदास जी ने क्या किया, नागा वर्ग को चलाया। इस वर्ग के साधु नगन रहते थे। नागा वर्ग के साधु क्या करते थे? नगन रहते थे। और तो जयपुर के शासक, जयपुर के शासक कौन थे? सवाई जय सिंह ने इस वर्ग के साधुओं की जबरन शादी करवाई। इस वर्ग के साधु थे जो कि क्या रहते थे? नग्न अवस्था में रहते थे। तो वहाँ के शासक कौन थे? वहाँ के शासक थे सवाई जय सिंह। सवाई जय सिंह ने क्या की, इन साधु की जबरन शादी करवाई। और कालांतर में ये साधु क्या बन गए? कालांतर में ये साधु सैनिक बन गए। कालांतर में ये जो साधु थे वो क्या बन गए? सैनिक बन गए। तो दूसरा नंबर पे अपने पास में आता है खालसा वर्ग। पहला वर्ग था नागा वर्ग, इसको किसने चलाया? इसको सुंदरदास जी ने चलाया। अगला वर्ग अपने पास में था खालसा वर्ग। खालसा वर्ग को किसने चलाया? खालसा वर्ग को गरीबदास जी ने। गरीबदास जी कौन थे? गरीबदास जी दादू दयाल जी के क्या थे? पुत्र थे। गरीबदास जी और मिस्किन दास जी। तो उनके पुत्र जो गरीबदास जी थे उन्होंने कौन सा वर्ग चलाया? खालसा वर्ग चलाया। इस वर्ग के साधु शमशान वासी होते हैं। इस वर्ग के जो साधु हैं वो शमशान वासी रहते हैं और शरीर पर क्या करते हैं? भस्म लगाते हैं। भस्म का मतलब राख लगाते हैं। इस वर्ग के जो साधु है वो शमशान में रहते हैं और शरीर पर क्या करते हैं? भस्म लगाते हैं। कौन से साधु? खालसा वर्ग के साधु। इसके बाद में अपने पास में आगे आते हैं तीसरे नंबर पे खाकी वर्ग। खाकी वर्ग के जो साधु हैं, इस वर्ग के साधु खाकी कपड़े धारण करते हैं। खाकी वर्ग के, खाकी वर्ग था, खाकी वर्ग के जो लोग थे या साधु थे वो क्या करते थे? खाकी कपड़े धारण करते थे। तो ये अपने पास में कौन सी शाखा हो गई? तीसरी शाखा हो गई। चौथी शाखा अपने पास में है, चौथा वर्ग अपने पास में है विरक्त। यानी कि दादू दयाल जी के कुल शिष्य कितने थे? एक सौ बावन शिष्य थे। उनमें से बावन क्या हुए? विरक्त हुए। तो वो विरक्त जो शिष्य थे, उन्होंने क्या किया? इन्होंने इस वर्ग के साधुओं ने घर घर जाकर लोगों को दादूपंथ से जोड़ा। इस वर्ग के जो, इस वर्ग के जो साधु थे, उन्होंने घर घर जाकर लोगों को क्या किया? दादूपंथ से क्या किया? जोड़ा। ये क्या हुई? विरक्त हुए। विरक्त में अपने पास कौन कौन से थे मुख्य रूप से? मुख्य रूप से इनके शिष्यों में अपने पास में थे दादू दयाल जी। दादू दयाल जी के जो शिष्य थे वो अपने पास में कौन कौन से थे? वो अपने पास में थे सुंदरदास जी, रज्जब जी, उसके अलावा अपने पास में माधो सिंह जी, ये अपने पास में कहते हैं इनके प्रमुख शिष्य थे। इसके अलावा स्तनधारी या उत्तरादे, ये वर्ग कौन सा था? दादू वर्ग के वह साधु जो उत्तर भारत की ओर चले गए, उन्हें क्या कहा गया? उत्तरादे कहा गया। स्तनधारी या उत्तरादे वर्ग जो था, दादू वर्ग के वह साधु जो उत्तर भारत की ओर चले गए, उन्हें क्या कहा गया? उन्हें उत्तरादे कहा गया। इसके अलावा इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है? इंपॉर्टेंट बात यह है कि दादू दयाल जी, दादू दयाल जी की भाषा की सबसे बड़ी विशेषता क्या थी? दादू दयाल जी की भाषा की सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि ये जैसा क्षेत्र वैसी बोली को क्या करते थे? अपनाते थे। यानी कि दादू जी की भाषा की सबसे, दादू जी की भाषा की सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि ये लोग जो है कि जैसा क्षेत्र वैसी ही बोली को क्या करते थे? अपनाते थे। तो ये अपने पास में दादू दयाल जी से संबंधित क्या है? इंपॉर्टेंट बातें हैं। इसमें अपने को, इस स्लाइड में अपने को क्या क्या याद रखना है? इसमें अपने को याद रखना है कि जेतराम नामक दादूपंथी था, उन्होंने क्या किया? कालांतर में दादूपंथ को पांच भागों में बांटा। सबसे पहला आता है नागा वर्ग। इस वर्ग के जो साधु है वो नग्न अवस्था में रहते हैं और इस वर्ग के साधु की क्या कर दी? सवाई जय सिंह ने क्या कर दी? इनके जबरन शादी करवा दी और कालांतर में क्या बन गए? साधु सैनिक बन गए। इसके अलावा खालसा वर्ग, खालसा वर्ग के साधु थे, ये शमशान घाट में रहते हैं और शरीर पर क्या लगाते हैं? भस्म लगाते हैं। इसके बाद में अपने पास में है खाकी वर्ग। इस वर्ग के साधु जो है खाकी कपड़े क्या करते हैं? धारण करते हैं। इसके बाद में अपने पास में है विरक्त वर्ग। इस वर्ग के जो साधु, इस वर्ग के जो साधु थे वो घर घर जाकर क्या करते थे? लोगों को दादूपंथ से जोड़ते थे। अगला अपने पास में है स्तनधारी या उत्तर प्रदेश। तो दादू वर्ग के वे साधु, वे साधु जो उत्तर भारत की ओर चले गए, क्या कहलाई? स्तनधारी या उत्तरादे कहलाई। इसके अलावा इंपॉर्टेंट बात, बात अपने पास में यह है कि दादू दयाल जी की भाषा की सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि ये लोग जैसा क्षेत्र वैसी बोली को क्या करते थे? अपनाते थे। तो ये अपने पास में दादू दयाल जी से संबंधित क्या है? इंपॉर्टेंट फैक्ट्स या इंपॉर्टेंट क्या है बातें हैं। तो आप इनको अपने कॉपी में नोट करो या इसका स्क्रीनशॉट लो।
चलो आपने नोट कर लिया होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम कल की क्लास में। अपने पास आगे जो भी है इस कल की क्लास में हम जो कि अपने पास रजब जी और सुंदरदास जी कौन है, दादू दयाल जी के जो शिष्य हैं, उनके बारे में क्या करते हैं कल की क्लास में पढ़ते हैं। तो आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। मिलते हैं कल की क्लास में। Thank you for watching this video.